Hey everyone, this is Chandni Dinani welcoming you to Magnet Brains. और अब हमें देखना है the next agreement between the subject and verb, यानी rule number 11 and rule number 12. तो हम देखेंगे कि भाई अब नेक्स्ट अग्रीमेंट क्या हुआ है Subject और वर्ब के बीच में। तो हमारा रूल नंबर 11 कहता है कि when the subject consists of, यानी जब सेंटेंस का Subject जो है उसमें क्या लिखा हो, one of plus plural noun, यानी हमारे सेंटेंस का जो भी Subject होगा उसमें अगर लिखा हो वन ऑफ और फिर कोई भी प्लूरल नाउन लिखा हो, नाउन लिख दीजिए, डॉग लिख दीजिए, नाउन प्लूरल यानी डॉग्स। तो इस तरीके का अगर कोई Subject होगा one of plus plural noun, the verb is singular, यानी भले ही आपके सेंटेंस में क्या लिखा हो, प्लूरल नाउन, और जैसे ही प्लूरल नाउन देखोगे बोलोगे भाई प्लूरल नाउन तो हम तो रखेंगे प्लूरल वर्ब, बट यहां पर ऐसा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि हम अकेला प्लूरल नाउन यूज नहीं कर रहे, हम यूज कर रहे हैं वन ऑफ। क्या समझे इससे? अगर मैं बोल रही हूं इनमें से एक, क्या बोल रही हूं मैं, इनमें से एक, इनमें है बहुत सारे सर्कल्स, ठीक है, तो हमारे पास है तो बहुत सारे सर्कल्स, बट मैं बात कर रही हूं इनमें से किसी एक की। तो क्या हुआ, ये सिंगुलर हुआ प्लूरल हुआ? भाई सिंगुलर हुआ, क्योंकि सारे के सारे सर्कल्स में से मैं सिर्फ एक की बात कर रही हूं। अब इनमें से एक को मैं क्या लिखूंगी, वन ऑफ, क्योंकि बहुत सारे हैं दीज, पास में रखे हैं दीज, तो वन ऑफ दीज। अब क्या हुआ, सिंगुलर हुआ कि प्लूरल? भाई सिंगुलर हुआ, ठीक है। तो इस तरीके से सोचना है कि भाई बहुत सारी चीजें हैं, उनमें से एक की बात कर रहे हैं, एक यानी सिंगल, सिंगल यानी सिंगुलर, तो वो भी क्या होगा, सिंगुलर। क्लियर? सेंटेंसेस देखेंगे तो ऑलरेडी ऑटोमेटिकली आपको क्लियर हो जाएगा कैसे। पहला सेंटेंस बोलता है one of the girls was singing, यानी बहुत सारी गर्ल्स हैं बट उनमें से सिर्फ वन यानी एक जो है गा रही थी, ठीक है। तो क्या सेंटेंस है समझ रहे हो? यहाँ वॉज क्यों लिखा, गर्ल्स के साथ वर क्यों नहीं लगाया? क्योंकि हम पूरी गर्ल्स की नहीं, वन ऑफ द गर्ल्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यानी सारी की सारी गर्ल्स में से एक कोई लड़की है जो गाना गा रही थी, तो यहाँ हमने यहाँ पर सिंगुलर वर्ब यूज किया। डन। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस बोलता है one of the birds was chirping. कितनी सारी बर्ड्स हैं बट उनमें से सिर्फ एक बर्ड है जो चहचहा रही थी, चर्प कर रही थी, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं, बहुत सारी बर्ड्स की, कि उनमें से सिर्फ एक की, भाई उनमें से सिर्फ एक की, एक यानी सिंगल, इसीलिए तो हमने वॉज लिखा, वर नहीं लिखा, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस बोलता है one of the students was talking, यानी कि बहुत सारे बच्चे हैं क्लासरूम में, जितने भी छात्र हैं, जितने भी स्टूडेंट्स हैं, उनमें से सिर्फ एक ही है जो बातें कर रहा था। तो यहाँ पर हम वन की बात कर रहे हैं, इतने सारे स्टूडेंट्स में से सिर्फ एक की चर्चा हो रही है, इसीलिए हम यहाँ पर वर्ब जो यूज करेंगे वो भी क्या होगा, सिंगुलर वॉज टॉकिंग, ठीक है। तो रटने की जरूरत नहीं है, सेंटेंस देख के समझ जाएगा कि सब्जेक्ट जो है यानी सेंटेंस में बात किसकी हो रही है, बात एक की हो रही है, वन ऑफ द लिखा है, इसीलिए हम इस एस को देख के जो है भटक नहीं जाएंगे कि भाई दिख गया प्लूरल नाउन लगाओ प्लूरल वर्ब, नहीं, ये तो देखिए कि सब्जेक्ट बात किसकी कर रहा है, सब्जेक्ट बोल रहा है इतने सारे प्लूरल में से मैं एक की बात कर रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट बोलता है one of the participants is selected, यानी बहुत सारे पार्टिसिपेंट्स हैं जिन्होंने पार्टिसिपेट किया, उनको पार्टिसिपेंट्स बोलते हैं। तो बहुत सारे पार्टिसिपेंट्स में से सिर्फ एक है जो सिलेक्ट हुआ है। बात किसकी हो रही है, सारे पार्टिसिपेंट्स की कि उस एक की जो सिलेक्ट हुआ है, तो जो एक है वो सिलेक्ट हुआ उसकी बात हो रही है, वो एक है तो हम क्या लगाएंगे, इस, ठीक है, यहां पर आर नहीं लगाएंगे। क्लियर। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस बोलता है one of my friends is a topper, मेरे जितने भी दोस्त हैं उनमें से एक दोस्त जो है वो टॉपर है, यानी हमेशा वो फर्स्ट आता है, ठीक है। तो यहाँ आपके सारे दोस्तों की बात नहीं हो रही कि सारे के सारे दोस्त जो है फर्स्ट आते हैं, ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ हम प्लूरल नाउन फ्रेंड्स की नहीं, हम वन ऑफ द फ्रेंड्स की बात कर रहे हैं, इसीलिए हमने यहाँ इज अ टॉपर लगाया, आर अ टॉपर नहीं लगाया, ठीक है। Next, one of those shirts is nice, उस शॉप में जितनी भी शर्ट्स लगी हुई हैं उनमें से एक शर्ट जो है बहुत प्यारी है, ठीक है। तो सारी की सारी शर्ट्स की बात होती तो तो भैया प्लूरल वर्ब लगाते, बट यहाँ हम बोल रहे हैं वन ऑफ द शर्ट, सारी की सारी शर्ट्स जो है उनमें सिर्फ एक है जो मुझे अच्छी लगी है, उस एक की बात हो रही है, इसीलिए हमने यहाँ इसका यूज किया। Similarly one of the old man is staying here, मैंने बताया था आपको मैन यानी एक आदमी और इसका प्लूरल होता है मैन, इर्रेगुलर नाउन है, तो यहाँ पर हमने बोला है कि one of the old man यानी जितने भी ओल्ड लोग हैं, जितने भी ओल्ड आदमी हैं, बुजुर्ग आदमी हैं, उनमें से एक जो है वो यहाँ रहता है, स्टेइंग here, ठीक है। तो बात सिर्फ एक की हो रही है, एक बुजुर्ग की हो रही है, तो इसीलिए हमने यहाँ इज लगाया है, मैन देख के आर नहीं लगाया। क्लियर। तो ये रूल क्या कहता है कि जब बहुत सारे प्लूरल नाउन हैं उनमें से बात सिर्फ एक की करना हो, यानी one of the plural noun, तो हम वर्ब भी जो है वो सिंगुलर यूज करेंगे, क्योंकि हम बात किसकी कर रहे हैं, वन की।
और सेंटेंसेस देखते हैं। He is one of the soldiers who fights for our country, यानी कि फॉर एग्जाम्पल हम किसी को देख रहे हैं, ही इज अ सोल्जर, सैनिक है हमारे, तो हम उनकी तरफ इशारा करके बोल रहे हैं कि भाई जितने भी सोल्जर्स हैं ना जो हमारे देश को प्रोटेक्ट करते हैं उनमें से ये एक हैं, ठीक है। तो बात सारे के सारे सोल्जर्स की नहीं हुई, बात हुई इस एक सोल्जर की, इसीलिए क्या हुआ, सिंगुलर। तो यहाँ हम बोल रहे हैं one of the soldiers who fights for our country, इसीलिए हमने लिखा है फाइट्स ना कि फाइट, ठीक है, क्योंकि यहाँ क्या है, यहाँ पर है हमारा सोल्जर्स तो प्लूरल, पर बात कर रहे हैं हम सिर्फ वन की। क्लियर। वैसे ही नेक्स्ट बोलता है one of my uncles plays football. मेरे जितने भी अंकल हैं, चाचा जी को आप अंकल बोलते हैं, मामा जी को अंकल बोलते हैं इंग्लिश में, तो मेरे जितने भी अंकल हैं ना उनमें से सिर्फ एक है जो क्या खेलते हैं, फुटबॉल। तो बात सारे के सारे अंकल की नहीं हो रही है, बात हो रही है आपके उन अंकल की जो फुटबॉल खेलते हैं। तो एक की बात हो रही है, इसीलिए हमने प्लेज लिखा है, प्ले नहीं लिखा, क्योंकि प्ले क्या होता है, सिंगुलर, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस बोलता है chocolate chip is one of the ice cream flavours I like, यानी इतने सारे आइसक्रीम फ्लेवर्स हैं, वनीला है, स्ट्रॉबेरी है, रेड वेलवेट है, बट मुझे सिर्फ एक फ्लेवर पसंद है, कौन सा, वो है चॉकलेट चिप। तो सारे फ्लेवर्स की बात नहीं हुई है आइसक्रीम के, बात हुई है सिर्फ एक फ्लेवर की, जो कि क्या है, स्पेसिफिकली चॉकलेट चिप। तो मैंने क्या बोला है, इज. क्लियर। तो यहाँ पर भी हमने देखा कि one of the ice cream flavours जो है वो हो गया हमारा Subject, तो इसीलिए हम एक की बात कर रहे हैं जो है क्या, चॉकलेट चिप, तो इसलिए हमने यहाँ सिंगुलर वर्ब यूज किया। नेक्स्ट बोलता है one of my relatives stays in Germany, यानी मेरे जितने रिश्तेदार हैं उनमें से एक रिश्तेदार कहाँ रहते हैं, जर्मनी में रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ हम सारे रिश्तेदारों के लिए बोल रहे हैं क्या कि सारे के सारे रिश्तेदार जर्मनी में है? नहीं, मेरे सारे रिश्तेदारों में से एक जो है वन ऑफ द रिलेटिव्स वो रहते हैं जर्मनी, इसीलिए हमने बोला है स्टेज ना कि स्टे। क्लियर। नेक्स्ट सेंटेंस बोलता है she is one of the girls who stood first in their class, यानी कि जितनी भी लड़कियां हैं जो अपनी अपनी क्लास में फर्स्ट आई हैं उनमें से ये एक लड़की है। क्लियर। तो सारी की सारी गर्ल्स जो फर्स्ट आई हैं उनकी बात नहीं हो रही, उन ग्रुप में से एक जो लड़की है उसकी बात हो रही है, वन ऑफ द गर्ल्स, इसीलिए हमने लिखा है इज। क्लियर। नेक्स्ट बोलता है one of my friends lives in Mumbai, यानी मेरे जितने भी दोस्त हैं उनमें से एक दोस्त कहाँ रहता है, मुंबई में। तो वन की बात हुई इसीलिए लिखा है लिव्स ना कि लिव। क्लियर। तो जब ऐसे क्वेश्चंस आएंगे वन ऑफ दी वाले तो इसमें दो चीजें ध्यान रखनी है, या तो आपका जो सेंटेंस है उसमें आपसे वर्ब पूछ लिया जाएगा या फिर वन ऑफ के बाद आपको यहाँ पर कोई सिंगुलर दे दिया जाएगा नाउन और आप यहाँ पर कंफ्यूज हो जाओगे। क्लियर? तो इन सेंटेंसेस में अगर हम एरर स्पॉटिंग की बात करें, अगर हम गैप फिलिंग की बात करें, एमसीक्यू की बात करें, कोई भी टाइप का क्वेश्चन आएगा तो दो टाइप के आएंगे। कैसे? या तो आपको ऑप्शन में क्या दिया जाएगा कि वन ऑफ कुछ लिख दिया, फॉर एग्जाम्पल आपका लिख दिया है one of my friends, clear, और यहां पे लिख दिया इज, आगे का सेंटेंस कुछ भी, lives in Mumbai, lives in Delhi, whatever, ठीक है। तो यहां पर बोल दिया है वन ऑफ माय फ्रेंड्स। तो पहला टाइप का क्वेश्चन क्या आएगा कि आपको यहां पर ऐसा कुछ दे दिया, आगे का जो वर्ब का ब्लैंक है वो खाली छोड़ देंगे और आपको बोलेंगे इसे फिल कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर A B C D options आ जाएंगे, तीन ऑप्शन जो है प्लूरल होंगे, आपको जो भी सिंगुलर ऑप्शन होगा वो चूज करना है। क्लियर? तो ये तो एक टाइप के क्वेश्चन हो गए। दूसरे टाइप के क्वेश्चन क्या होंगे कि आपको यहां पर दे दिया जाएगा क्या, यहां पे आपको दे दिया जाएगा ब्लैंक और यहां लिख दिया जाएगा इज, ठीक है। तो हम सबको पता है कि वन ऑफ माय जो भी आगे का आ रहा होगा वो क्या होगा, प्लूरल। तो आपको यहां पर जितने चारों ऑप्शंस दिए जाएंगे उनमें से तीन क्या दे दिए जाएंगे, सिंगुलर, और एक दे दिया जाएगा क्या, प्लूरल, और आपको उस प्लूरल को सिलेक्ट करके यहाँ पर फिल करना है। क्लियर? तो वन ऑफ द वाले क्वेश्चंस में दो ही टाइप की चीजें बनेंगी। एक तो आपको प्लूरल नाउन की जगह खाली छोड़ के दे देंगे और आपको वहां पर प्लूरल भरना है ऑप्शंस में से देख के, या फिर पूरा रख-, लिखा रहेगा one of the plural noun और नेक्स्ट ब्लैंक यानी आपका जो वर्ब है वहां पर आपको दे देंगे चार ऑप्शंस कि भैया भरो, इज आएगा, आर आएगा, वर आएगा, क्या आएगा। तो आपको पता है सिंगुलर इज है तो आप वहां पे फिल कर दोगे। क्लियर? चलिए रूल नंबर 11 तो क्लियर हो गया। नेक्स्ट बात करते हैं हमारे नेक्स्ट रूल, रूल नंबर 12 की। तो रूल नंबर 12 बोलता है कि अगर सेंटेंस हेयर यानी यहां पर, देयर यानी वहां पर, ऐसा बोलते हैं ना, ये, ये यहां पर बैठा है, वो वहां पर बैठा है, तो यहां पर और वहां पर के लिए हम इंग्लिश में यूज करते हैं हेयर एंड देयर। तो अगर सेंटेंस में हेयर या देयर आता है, is followed by singular verb और प्लूरल वर्ब, यानी यहां पर कोई कंपल्शन नहीं है कि हेयर और देयर के साथ आप या तो सिर्फ सिंगुलर वर्ब या सिर्फ प्लूरल वर्ब यूज करोगे, बल्कि आप जो हो सिंगुलर वर्ब या प्लूरल वर्ब का यूज करोगे based on what, depending on what the subject after it in the sentence, यानी कि हेयर और देयर के बाद जो भी Subject है उस पे बेस्ड आप क्या लगाओगे, अपना वर्ब। अब सिंगुलर लगाओगे कि प्लूरल? भाई बेसिक रूल तो पता ही है, Subject सिंगुलर तो वर्ब सिंगुलर, Subject प्लूरल तो वर्ब भी प्लूरल। तो हेयर और देयर के बाद अगर कोई सिंगुलर Subject आएगा तो वर्ब सिंगुलर आएगी, अगर प्लूरल Subject आएगा तो वर्ब प्लूरल आएगी। तो हम भैया इसको पढ़ क्यों रहे हैं, इसलिए क्योंकि आपकी आंखों के सामने से चला जाए। तो ये जो है आपका बेसिक रूल ही फॉलो करते हैं कि Subject देखो वर्ब लगाओ। क्लियर? देख लेते हैं कुछ एग्जाम्पल्स। पहले देखते हैं देयर के एग्जाम्पल। ये बोलता है there is no chair in the room. कैसे पता यहाँ पे इज लगेगा? क्योंकि Subject क्या है कि इस रूम में एक भी कुर्सी नहीं है, चेयर नहीं है, यानी बात हो रही है कुर्सी की, चेयर की। तो अगर यहाँ पर चेयर लिखा है यानी एक कुर्सी चाहिए तो एक यानी सिंगुलर वर्ब, अगर यहाँ चेयर्स लिख दिया यानी प्लूरल, हमारा Subject क्या हो गया, चेयर्स प्लूरल, तो वर्ब क्या आ जाएगा, प्लूरल, राइट। तो पहले सेंटेंस में एक चेयर की बात हो रही है, वर्ब है सिंगुलर। सेकेंड सेंटेंस में प्लूरल यानी बहुत सारी चेयर्स की बात हो रही है, तो हमारा वर्ब भी क्या हो गया, प्लूरल। तो पहला बोलता है there is no chair in the room, यानी इस रूम में, इस कमरे में एक भी कुर्सी नहीं है। There are no chairs in the room, इस कमरे में बिल्कुल भी कुर्सियां नहीं हैं। ठीक है, तो पहले में सिंगुलर Subject था इसलिए इज लगाया, दूसरे में प्लूरल Subject था तो आर लगाया। क्लियर? तो कोई कंफ्यूजन नहीं है यहाँ पर, नॉर्मल बेसिक रूल है, singular subject singular verb, plural subject plural verb. चलिए और सेंटेंसेस देखते हैं। There were no balls in the playground. भाई वर क्यों लगाया? क्योंकि यहाँ पर बोला तो है बॉल्स यानी प्लूरल थिंग है, प्लूरल है Subject, तो यहाँ हमने लिख दिया अपना वर्ब वर, ना कि was. Clear? Next, there are 50 boys in the class. अगर किसी क्लासरूम में एक से ज्यादा बच्चे हैं यानी प्लूरल Subject है, प्लूरल Subject है तो वर्ब भी प्लूरल होगा। यहाँ बोल रहे हैं 50 बॉयज हैं भैया क्लास में, 50 लड़के बैठे हैं, तो यहाँ पर प्लूरल हो गया Subject, तो हम अपना वर्ब भी आर लगाएंगे, इज नहीं लगाएंगे। सिमिलरली नेक्स्ट सेंटेंस बोलता है there is one girl in the class. अब क्लासरूम में एक ही लड़की है, एक ही बच्ची है, तो हम क्या बोलेंगे, सिंगुलर Subject है तो लगाएंगे क्या, इज लगा दिया। There is one girl in the class. Clear? Next sentence बोलता है there is no place like home. घर के जैसी कोई भी जगह नहीं होती है, राइट। तो हम ऐसे कहते हैं, तो यहाँ पर हम बोलना चाह रहे हैं घर मतलब क्या, आपके पास कितने घर, एक ही घर होंगे जहाँ पे आपकी मम्मा पापा रहती हैं। प्रॉपर्टी खरीद के रखी वो अलग बात है, वेरी गुड, बट अगर मैं बात कर रही हूँ आपके होम की, यानी कि आपका जो घर है जहाँ आपका परिवार रहता है, वो तो एक है ना, Subject है, एक Subject सिंगुलर Subject, तो हमने क्या बोला, देयर इज, और Subject वैसे भी प्लेस है, यानी कि घर के जैसी और कोई दूसरी जगह नहीं होती है, तो यहाँ पर सिंगुलर Subject है प्लेस, तो हमने बात कर दिया यहाँ सिंगुलर वर्ब। नेक्स्ट बोलता है there is no clothing store in this market. इस मार्केट में एक भी कपड़े की दुकान नहीं है, तो एक दुकान बात की ना, कपड़ों की दुकानें बात बोला क्या, नहीं, तो कपड़े की दुकान एक की बात की है, clothing store one singular subject है, तो हमारा वर्ब भी यहाँ पर इज है ना कि आर। क्लियर? चलिए और सेंटेंसेस देख लेते हैं।
There are no insects in the park, इस पार्क में एक कोई भी कीड़े मकोड़े नहीं हैं। स्पेसिफिकली हम बोल रहे हैं एक भी इंसेक्ट नहीं है, क्योंकि पार्क में क्या होते हैं, बहुत सारे इंसेक्ट्स, तो हम बोल रहे हैं इंसेक्ट्स, यानी कि एक अगर बोलते हैं कि इंसेक्ट, एक कीड़ा, एक भी कीड़ा नहीं है ऐसा बोलते हैं ना पार्क में, तो हम वहां पर क्या लगाते, इज। पर यहां बोल रहे हैं कि इस पार्क में कीड़े नहीं हैं, इंसेक्ट्स नहीं हैं, वो हो गया प्लूरल, तो वो भी क्या हुआ, आर। नेक्स्ट सेंटेंस बोलता है there are no leaves on the ground. कोई ग्राउंड है, गार्डन ही समझ लीजिए, वहां पर ग्राउंड पे एक भी पत्ती नहीं है बोलना होता तो क्या बोलते, लीफ लिखा होता। लीफ क्या होता है, सिंगुलर, तो हम यहाँ क्या लगाते, is. There is no leaf on the ground. But अब हम बोल रहे हैं इसका प्लूरल जो कि होता है लीव्स, तो यहाँ पर हमने वर्ब भी क्या लगा दिया, plural. There are no leaves on the ground. Similarly there is a cat on the table. इस टेबल पे एक बिल्ली है, एक बिल्ली है तो भाई वर्ब भी एक ही लगेगा, तो लिख दिया is. Next, there are many cats on the table. अब यहाँ पर बहुत सारी कैट्स हैं, हमको जब नंबर नहीं बताना होता, एक है, दो है, तीन है, तो हम कुछ नाउन्स या प्रोनाउंस की बात कर लेते हैं, यूज करते हैं लाइक मैनी, यानी बहुत सारे। बहुत सारे में हम डेफिनेटली बात नहीं करते, ये इनडेफिनेट हो गया, ठीक है, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो यहाँ पर हमने बोल दिया देयर आर मेनी कैट्स, बात तो कैट्स की हो रही है ना, कैट्स क्या है, प्लूरल, तो हमारा वर्ब भी क्या हो गया, प्लूरल। नेक्स्ट बोलता है there is a paper on the desk, यानी इस डेस्क पे एक पेपर है, तो एक पेपर है यानी सिंगुलर है, वर्ब भी क्या हो गया, singular. Similarly there are papers on the desk, यानी कि इस डेस्क पे बहुत सारे पेपर्स हैं, तो ये क्या हो गया, प्लूरल। पेपर्स क्या है, प्लूरल, तो यहाँ पर हमारा वर्ब भी क्या हुआ, plural. Next, there are books in the purse, यानी कि इस पर्स में बहुत सारी बुक्स हैं। कैसे पता बहुत सारी बुक्स हैं, लिखा तो है बुक्स, तो क्या हो गया, आर। प्लूरल सब्जेक्ट बुक्स, तो plural verb are. Similarly there are many games in the living room. इस लिविंग रूम में, लिविंग रूम यानी जो हॉल भी बोल देते हो आप, तो घर के लिविंग रूम में बहुत सारे गेम्स रखे हैं, तो हमने क्या बोला, गेम्स प्लूरल, तो हमारा वर्ब भी क्या हो गया, प्लूरल, ठीक है। तो देयर के साथ इज कब लगाना है, आर कब लगाना है, जब सब्जेक्ट सिंगुलर इज लगाओ, जब सब्जेक्ट प्लूरल आर लगाओ। सिमिलरली जो दूसरा क्या था इसमें, हेयर, हेयर के लिए भी देख लीजिए, हेयर के लिए भी हम ऐसे ही देखेंगे, जहां सब्जेक्ट सिंगुलर वहां पर हम सिंगुलर वर्ब लगाएंगे, जहां पे प्लूरल है वहां प्लूरल वर्ब लगाएंगे। पहला सेंटेंस बोलता है tell him I am here, उसको बोल दो मैं यहाँ पर हूँ। कौन है यहाँ पर, मैं, मैं क्या हूँ, अकेला। जब मैं की बात होती है तो कौन सा वर्ब लगता है, एम, तो यहाँ हमने लगा दिया एम। तो यहाँ पर हेयर को हमने देखा कि भाई हेयर है, सब्जेक्ट देखो, सब्जेक्ट आई है, सिंगुलर है, आई के साथ हमेशा एम का यूज करते हैं। Clear. Next, here are three good reasons to buy a good phone. यहाँ पर आप दो तरीकों से देख सकते हो, लिखा क्या है, थ्री तो भैया मोर देन वन है, थ्री क्या हुआ, एक से ज्यादा, तो भी प्लूरल हुआ। दूसरा आपको रीजंस भी दे दिया एस में, कारण, बहुत सारे कारण। तो यहाँ पर तीन अच्छे कारण हैं जिसकी वजह से तुम्हें एक अच्छा फोन खरीदना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर हेयर के साथ हमने लगा दिया आर। क्लियर। नेक्स्ट बोल रहा है आर यू हेयर अगेन। जब हम क्वेश्चन लिख रहे हैं क्या करते हैं भाई, हम सब्जेक्ट के पहले हेल्पिंग वर्ब शिफ्ट करते हैं, यानी ये सेंटेंस कुछ ऐसा रहा होगा, you are here again, right. और इसका क्वेश्चन बनाने के लिए आर यहाँ शिफ्ट किया होगा, एंड में क्वेश्चन मार्क, तो वही तो है आर यू हेयर अगेन, ठीक है। ये तो ऑलरेडी देख चुके हैं स्ट्रक्चर्स में। तो आर यू हेयर अगेन क्यों बोला भाई आर, क्योंकि यहाँ पे हमें पता है हेयर के साथ सब्जेक्ट है यू, और यू भले ही सिंगुलर हो हम उसको देखते ही नहीं है, हम तो प्लूरल वाला यू देखते हैं, और हमने लगा दिया are. Clear. Next, here is the list of items. अब आइटम्स देख के आप बोल सकते हो मैम प्लूरल इज लगाओ। भाई आइटम्स की बात नहीं हो रही, लिस्ट की बात हो रही है कि ये लिस्ट है आइटम्स की, यानी इस लिस्ट में मेंशन है आइटम्स जो खरीदने हैं या खरीद चुके हैं मार्केट से। तो वो जो लिस्ट है that is the subject of the sentence. List जो है वो सिंगुलर है, अगर लिस्ट होता यानी कि प्लूरल एस वाला तो हम आर लगाते, यहाँ इज क्योंकि लिस्ट है। Clear. Next sentence, here are the books you asked for. ये रही वो किताबें जो तुमने मंगाई थी या जिसके बारे में तुमने मुझसे पूछा था। तो यहाँ पर बुक्स हैं, किताबें हैं, तो इसीलिए हेयर के साथ क्या लगा है, are. Clear. Next sentence, here are the new shoes that I bought yesterday. ये रहे वो नए जूते जो मैंने कल खरीदे थे। अब जूते क्या है भाई, मैंने बहुत सारे जूते खरीदे, शूज मैंने पैर की बात ही नहीं की। अगर मैं पैर लिखती तो तो मैं बोलती भैया मैं एक जोड़ी, तो हम सिंगुलर वर्ब लगाते। यहाँ पे मैं शूज बोल रही हूँ, यानी कि मैं एक पैर की बात नहीं कर रही हूँ, मैं बहुत सारे जूतों की बात कर रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर हमने आर लगाया, क्यों? क्योंकि शूज जो है वो यहाँ पर प्लूरल है। क्लियर। तो हेयर में भी हम सेम एज देयर हम क्या करते हैं, सिंगुलर सब्जेक्ट तो सिंगुलर वर्ब, प्लूरल सब्जेक्ट तो प्लूरल वर्ब। और सेंटेंसेस देखते हैं। Here is the shop I was searching for. अरे ये रही वो दुकान जिसको मैं ढूंढ रही थी। तो ये रही वो दुकान, एक दुकान है, सब्जेक्ट क्या है, वन शॉप, तो इसीलिए हमारा वर्ब भी क्या है, singular. Similarly here is the map, एक मैप है वो मैंने आपको दिया, ये नक्शा है, तो ये क्या है, एक मैप, एक नक्शा है, तो यहाँ पर मैप हो गया सिंगुलर सब्जेक्ट, इज हो गया singular verb. Similarly here are your keys, ये रही तुम्हारी चाबियां, ठीक है। अगर मैं बोलती बंच ऑफ कीज, तो क्या भाई ये सेंटेंस सेम रहता? नहीं। यहाँ पर मैं पूरी कीज की बात कर रही हूँ, एक एक चाबी, तो बहुत सारी चाबियां हैं, इसलिए मैंने यहाँ पर लगा दिया आर. बट इधर पे मैं बोल रही हूँ बंच, यानी एक गुच्छे की बात कर रही हूँ। This is one collective noun, a collective noun that is acting as a single unit.
क्लियर? तो इसीलिए यहाँ पर मैं इज लगाती, here is your bunch of keys, but यहाँ पर मैं सिर्फ चाबियों की बात कर रही हूँ इंडिविजुअली, तो मैंने क्या बोला, here are your keys. Clear? Next, here comes my pet dog. हम बोलते हैं ना अरे ये आ गया, ऐसा बोलते हैं, तो यहाँ पर हमने बोला है कि ये आ गया मेरा पेट डॉग, यानी जो मेरा डॉग है वो आ रहा है, तो मैं किसी को बता रही हूँ। तो यहाँ पर हम क्या लिख रहे हैं, कम्स। क्यों भाई? क्योंकि यहाँ पर एक डॉग की बात हुई है and comes is what, singular, come होता तो plural. Next, here is the document you were asking for. ये रहा वो दस्तावेज, वो डॉक्यूमेंट जिसके बारे में तुम मुझसे पूछ रहे थे। तो एक डॉक्यूमेंट है, एक दस्तावेज है, पेपर्स काउंट नहीं करने, डॉक्यूमेंट में कितने सारे पेपर्स हैं, डॉक्यूमेंट एक है। तो क्या हुआ ये, ये हुआ एक सिंगुलर Subject, इसलिए वर्ब भी क्या हो गया, सिंगुलर। क्लियर? तो इतने सारे एग्जाम्पल्स देख के यहाँ रजिस्टर तो हो गया कि हेयर और देयर में Subject कैसे देखोगे, Subject वो जिसके बारे में सेंटेंस की बात हो रही है, एज देख के भटकना नहीं है। क्लियर? और जैसे ही हमें दिखे सिंगुलर Subject, वर्ब लगाओ सिंगुलर, प्लूरल दिखे तो लगा दो प्लूरल वर्ब। तो क्लियर हो गया हमें रूल नंबर 11 12। क्या भाई रूल्स ने बोला है कि भाई मैं सिंगुलर हूं तो तुम सिंगुलर रहो, मैं प्लूरल हूं तो प्लूरल रहो, जब हेयर देयर की बात करो और जब वन ऑफ की बात करो, यानी वन ऑफ के साथ कोई प्लूरल नाउन है तो हमेशा सिंगुलर वर्ब यूज करो, क्योंकि भले ही वो प्लूरल नाउन है बट वन तो एक ही है ना, सिंगुलर। क्लियर? तो ऐसे ही हम Next Video में देखेंगे next rules, next agreements between subject and verb. तब तक आप अपना ध्यान रखिए और इस टॉपिक के नोट्स की लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दी जाएगी। Thank you so much for watching. Bye.